Hello friends, welcome back to Mansistudychannel. दोस्तों आज है 24 जुलाई 2023 और 24 जुलाई 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में हम सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, तो आप सभी लोग सेवन ए एम पे डेली लाइव जुड़िएगा, इससे आपकी तैयारी बेहतर होगी। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में भारत ने रक्षा संबंधों को आगे बढ़ाने और औद्योगिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? फर्स्ट ऑप्शन है पेरू, सेकंड ऑप्शन है जापान, थर्ड ऑप्शन है अर्जेंटीना, फोर्थ ऑप्शन है कजाकिस्तान। तो बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, अर्जेंटीना। भारत ने रक्षा संबंधों को आगे बढ़ाने और औद्योगिक सहयोगों को बढ़ावा देने के लिए अर्जेंटीना के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अर्जेंटीना के रक्षा मंत्री जॉर्ज तायाना ने अपने समकक्ष भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ द्विपक्षीय बैठक की। इस बैठक से पहले अतिथि गणमान्य व्यक्ति को त्रिसेवा गार्ड ऑफ ऑनर भी प्रस्तुत किया गया। इस बैठक के दौरान रक्षा सहयोग और अधिकारियों और कैडेटों के प्रशिक्षण के क्षेत्रों में आदान-प्रदान से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की गई है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में भारत के किस शहर में दुनिया के सबसे बड़ा कार्यालय बनाया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है पुणे, सेकंड ऑप्शन है सूरत, थर्ड ऑप्शन है मुंबई, फोर्थ ऑप्शन है बंगलौर। बताइएगा दोस्तों भारत के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय बनाया गया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Surat. Surat diamond bourse ने विश्व के सबसे बड़े कार्यालय परिसर के रूप में अमेरिकी सुरक्षा विभाग के पेंटागन कार्यालय परिसर को पीछे छोड़ दिया है और दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय बना है। सूरत डायमंड बोर्स का आधिकारिक उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में किया जाएगा। यह कार्यालय परिसर 3000 करोड़ रुपए से भी अधिक की लागत से तैयार किया गया है। इस कार्यालय परिसर को आर्किटेक्चर फर्म मॉर्फाइजेनिसिस के संस्थापक भागीदार मनित रस्तोगी द्वारा डिजाइन किया गया है। इस कार्यालय परिसर को कटर, पॉलिशर्स और व्यापारियों सहित पैंसठ हजार से अधिक हीरा पेशेवरों के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन के रूप में भी जाना जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने ग्लोबल फूड रेगुलेटर्स समिट 2023 का उद्घाटन किया है? फर्स्ट ऑप्शन है अमित शाह, सेकंड ऑप्शन है राजनाथ सिंह, थर्ड ऑप्शन है मनसुख मंडाविया और फोर्थ ऑप्शन है नरेंद्र सिंह तोमर। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Mansukh Mandaviya. केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने नई दिल्ली में ग्लोबल फूड रेगुलेटर्स समिट 2023 का उद्घाटन किया है। मनसुख मंडाविया ने खाद्य सुरक्षा के लिए एक वैश्विक मंच बनाने का आह्वान किया है। इस सम्मेलन में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने भी भाग लिया है। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के सहयोग से किया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? फर्स्ट ऑप्शन है जेपी नड्डा, सेकंड ऑप्शन है सुधांशु त्रिवेदी, थर्ड ऑप्शन है धर्मेंद्र प्रधान और फोर्थ ऑप्शन है एस फांगनोन कोन्याक। बताइएगा दोस्तों, भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D S Phangnon Konyak. भारतीय संसद के उच्च सदन में नागालैंड की एकमात्र संसद एस फांगनोन कोन्याक को राज्यसभा के एक उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। राज्यसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियमों के तहत राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने उपाध्यक्षों के पैनल में फांगनोन को नामित किया है। फांगनोन नागालैंड के मोन जिले के ओटिंग गांव के रहने वाले हैं। कहाँ के रहने वाले हैं दोस्तों? फोनगोंग नागालैंड के मोन जिले के ओटिंग गांव के रहने वाले हैं। चलिए और दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा न्यूनतम आय की गारंटी के लिए विधेयक पेश किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है गुजरात, सेकंड ऑप्शन है राजस्थान, थर्ड ऑप्शन है महाराष्ट्र, फोर्थ ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B Rajasthan. Rajasthan सरकार द्वारा विधानसभा में न्यूनतम आय की गारंटी के लिए राजस्थान न्यूनतम गारंटी आय विधेयक 2023 पेश किया गया है। राजस्थान न्यूनतम गारंटी आय विधेयक में तीन क्षेत्र शामिल हैं। फर्स्ट है न्यूनतम गारंटी आय का अधिकार, सेकंड है गारंटीकृत रोजगार का अधिकार और थर्ड है दोस्तों गारंटीकृत सामाजिक सुरक्षा पेंशन का अधिकार। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। यह विधेयक राज्य सरकार द्वारा महंगाई से राहत दिलाने के लिए शुरू की गई पहल का एक हिस्सा है। तो याद रखिएगा दोस्तों, राजस्थान न्यूनतम गारंटी आय विधेयक में तीन क्षेत्र शामिल हैं। चलिएगा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले बने दुनिया के दसवें क्रिकेटर कौन बने हैं? फर्स्ट ऑप्शन है विराट कोहली, सेकंड ऑप्शन है अजिंक्य रहाणे, थर्ड ऑप्शन है रोहित शर्मा, फोर्थ ऑप्शन है रविंद्र जडेजा। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A Virat Kohli. कौन बना है दोस्तों? विराट कोहली बने हैं। दिग्गज भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले दुनिया के दसवें क्रिकेटर बन गए हैं। विराट कोहली 500 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले भारत के चौथे खिलाड़ी हैं, जबकि उनसे पहले सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और महेंद्र सिंह धोनी के नाम से ये उपलब्धि दर्ज है। विराट कोहली ने अगस्त 2008 में दाम्बुला में श्रीलंका के विरुद्ध वनडे से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर डेब्यू किया था। विराट कोहली ने 111 टेस्ट, 274 वनडे और 115 टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। वनडे इतिहास में वह सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले पाँचवें नंबर के खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता है? फर्स्ट ऑप्शन है सायंतन दास, सेकंड ऑप्शन है Gukesh D, fourth third option है आर प्रज्ञानंद, फोर्थ ऑप्शन है अर्जुन एरिगैसी। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C R Praggnanandhaa. युवा भारतीय ग्रैंड मास्टर आर प्रज्ञानंदा ने हंगरी में आयोजित we Genza Hetenyi memorial super GM शतरंज टूर्नामेंट 2023 का टाइटल जीत लिया है। आर प्रज्ञानंद ने 6.5 अंक अर्जित कर 10 खिलाड़ियों की प्रतियोगिता में पहला स्थान हासिल किया है। यह इस टूर्नामेंट में एम अमीन तबाबाबेई जो कि ईरान के हैं और रूस के सानान सगुगिरो के एक अंक आगे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में launch through the broken glass an autobiography पुस्तक के लेखक कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है T N Seshan, second option है चेतन भगत, थर्ड ऑप्शन है निरुपमा यादव, फोर्थ ऑप्शन है सुधा मूर्ति। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number option number A T N Seshan. क्या हो जाएगा दोस्तों? टी एन सेशन हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा। भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयोग टी एन सेशन द्वारा लिखित पुस्तक through the broken glass an autobiography को लॉन्च किया गया है। इस आत्मकथा में 1990 से उन्नीस सौ पचानवे तक सीईसी के रूप में टी एन सेशन के कार्यकाल को भी शामिल किया गया है। यह टी एन सेशन के निधन के चार साल बाद प्रकाशित हुई है।
T N Seshan an undocumented wonder the making of the great Indian election के लेखक भी हैं। चलिएगा दोस्तों आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है Rekha M Menon, second option है देवजानी जो घोष, थर्ड ऑप्शन है निरू निवृत्ति राय और फोर्थ ऑप्शन है मनमीत के नंदा। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी निवृत्ति राय को। वैश्विक व्यापार एवं प्रौद्योगिकी विशेषज्ञ निवृत्ति राय को इन्वेस्ट इंडिया की प्रबंध निर्देशक और सीईओ नियुक्त किया गया है। निवृत्ति राय मनमीत के नंदा का स्थान लेंगी। सुश्री राय को प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान देने के लिए प्रतिष्ठित नारी शक्ति पुरस्कार भी प्रदान किया गया था। इन्वेस्ट इंडिया भारत की राष्ट्रीय निवेश संवर्धन एवं सुविधा एजेंसी है। इन्वेस्ट इंडिया की स्थापना 2009 में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 2009 में की गई थी, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, हाल ही में किस बैंक द्वारा अमृत महोत्सव एफडी योजना शुरू की गई है? फर्स्ट ऑप्शन है Yes bank, second option है HDFC bank, third option है आईडीबीआई बैंक, फोर्थ ऑप्शन है आईडीएफसी बैंक। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C IDBI bank. IDBI bank द्वारा अमृत महोत्सव एफडीएन एफडी योजना शुरू की गई है, जो बुजुर्ग व्यक्तियों और आम जनता दोनों के लिए आकर्षक रिटर्न प्रदान करती है। इस अमृत महोत्सव एफडी योजना के तहत आईडीबीआई बैंक के बुजुर्ग व्यक्तियों और आम जनता के लिए अलग-अलग ब्याज दरें प्रदान की गई हैं। और दोस्तों आईडीबीआई बैंक का मुख्यालय हमारा कहाँ है? आईडीआई, आईडीबीआई बैंक का मुख्यालय हमारा मुंबई में है। कहाँ है दोस्तों? मुंबई में है। और आईडीबीआई बैंक की स्थापना 1 जुलाई एक जुलाई 1964 को की गई थी। ठीक है दोस्तों, ये दो चीज़ें याद रखिएगा। आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे और क्लास बहुत हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर दोस्तों क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Mansistudychannel। Thank you दोस्तों।